हेलो दोस्तो आपके स्वागत है टेलीकॉम टॉक में आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं रिलाइन जियो के कुछ ऐसे प्रीपेट प्लान्स के बारे में जो कि आपको IPL 2024 बहुत ही असानी से देखने को देंगे इन प्लान्स पे हम आगे बड़े उससे पहले आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों से जरूर शेयर करना जो कि एक्चल में जियो के सब्सक्राइबर्स है तो सबसे पहरा प्लान इस लिस्ट में आपको बताऊंगा 749 रुपीज का है यह नया प्लान तो नहीं है आपको पता होगा बट इस प्लान की खासियत यह है कि इस वक्त पे आपको यह 20 GB बोनस डेटा देगा जियो ने इसको क्रिकेट ओफर के अंदर डाला हुआ है और इस प्लान के साथ आपको अडेडी मिलता है 2 GB डेली डेटा, अनिमिटेट वोइस कॉलिंग, 100 SMS पर डेए और अब 20 GB एक्स्ट्रा डेटा भी यहां पर आपका जो डेटा नीट से वो पूरा कवर हो जाएगा इस प्लान के साथ 90 डेज के लिए और यह काफी अच्छा ओफर हो सकते है क्योंकि इसमें आपको अनिमिटेट 5G डेटा भी मिलता है आने वाथे जो 3 प्लाइन के बारे हम बात करूँगा, वो हे डेटा वाउचर्द डेटा वाउचरस क्या होते है? डेटा वाउचर्स यहोते है कि अगर आपके पास एक अपर उब्वन गें तो आप उसके ऊपर में इन प्लाइन के साथ रिचार्च कर सकते हैं सबसे पहला data voucher जो यहां मैं बात कर रहा हूं हो है 49 rupees का और यह जो plan है यह actual में नया plan है Jio के तरफ से और Jio ने actual में competition में निकाला है Airtel से तो Jio का यह जो plan है आपका 49 rupees का देगा 25 GB data एक दिन की validity और Airtel का जो plan है आपको देता है 49 rupees में एक दिन की validity बद 20 GB data 20 GB data का मतलब होता है कि आपको 5 GB data Jio के साथ ज्यादा मिल रहा है Airtel के compared इसके बाद है Jio के तरफ से 444 rupees का plan यानल 444 इस plan के साथ आपको मिलेगा 100 GB data वो भी 60 दिन के लिए इस लिस्ट में है 667 rupees का plan इस plan के साथ आपको मिलता है 90 दिन का validity बट साथ में खुब सारा याने की 1500 GB data बहुत सारा data होता है दोस्तों यह अगर आपके पास specially एक base plan है जिसमें आपको खुब सारा data मिल रहा है तो वेल यह सारे plans जो जियो ने cricket offer में डालके रखे है वट future में अगर और plans आते तो मैं definitely आपको alert तो करूँगा तो आप please हमारे channel को ज़रूर follow कीजी हमारे short section को भी check कीजी news updates के लिए और हाँ इस वीडियो को अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कीजिएगा और वीडियो पे